अस्सलाम वालेकुम, welcome to Neha's kitchen. आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल इजी mutton nalli nihari की recipe. बहुत ही ज़बरदस्त बनती है और बहुत ही टेस्टी होती है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें। शुरू करने से पहले मेरे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे तेल, कुकर में तेल डालेंगे और इसमें डालेंगे एक प्याज। तो एक मीडियम साइज़ की प्याज हमने इस तरीके से चॉप कर लिया है और इसे हमें फ्राई कर लेना है। तो प्याज को हमें दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेना है, हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने देना है। इसमें डाल देंगे पौना किलो मटन। तो मटन इस तरीके के मैंने बड़े बड़े पीसेस कर लिया है, इसमें नल्ली भी है, कुछ कुछ बोनलेस पीसेस भी है और बाकी हड्डियों वाला मटन है। इसे हम हाई फ्लेम पर ही प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे। दो तीन मिनट के लिए इसे हमें अच्छे से भून लेना है। अब इसमें हमें एक मसाला डालना है। तो मसाला बनाने के लिए हम एक अलग पतीले में थोड़ा सा तेल डालेंगे, उसमें डाल देंगे दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है, सौटे कर लेना है जब तक अदरक लहसुन का पेस्ट जो है उसकी रॉ स्मेल ना निकल जाए, उसका कच्चापन ना निकल जाए। तो दो तीन मिनट के लिए हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टेबलस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून jeera powder, one four teaspoon garam masala powder और one and half tablespoon roasted masala powder. अगर आपके पास रोस्टेड मसाला पाउडर नहीं है तो आप इसे घर में भी बना सकते हैं। बेसिकली आपको जीरा, धनिया, सौंफ, काली मिर्च और कश्मीरी लाल मिर्च को ड्राई रोस्ट करके उसका पाउडर बना लेना है। उससे हमारा रोस्टेड मसाला बन जाता है। रोस्टेड मसाला के Ingredients का नाम और उसका मेजरमेंट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी नीचे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि हमारा जो मसाला है वो जल ना जाए और इसे हम अच्छे से भून लेंगे। तो मीडियम फ्लेम पर कुछ मिनट्स के लिए हमें इसे सौटे कर लेना है और इसे भून लेना है। अब इसमें हम डाल देंगे शान का nihari masala. तो मैंने यहाँ पर तीन टेबलस्पून nihari masala डाला है। आप चाहे तो कोई भी कंपनी का nihari masala यूज़ कर सकते हैं। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीमी आंच पर कुछ देर के लिए हम इसे भी पकने देंगे। तो इस मसाले से बहुत ही अच्छी एक खुशबू आना स्टार्ट हो जाती है, बहुत ही टेस्टी लगता है ये। इसे हम कुछ देर के लिए भून लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे दही। तो एक कप दही मैंने यहाँ पर लिया है और दही को अच्छे तरीके से फेंट लेना है, फिर हमें इसे ऐड करना है। और दही डालते टाइम हमने गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर दिया है और इसे हमें मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। धीमी आंच पर ही हम दही को मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे अच्छे से।
अब इसमें हम बिरिस्ता डालेंगे। तो दो प्याज का मैंने बिरिस्ता बना लिया था, उसे फ्राई करके उसका बिरिस्ता बना लिया था और उससे हमने ग्राइंडर में एक बार घुमा लिया था, तो वो ऐड हमें करना है। ग्राइंडर में ग्राइंड करके इसमें डाल देना है। थोड़ा सा ही बिरिस्ता चाहिए हमें और इसे हम ऐड कर देंगे और इसे भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इससे भी बहुत ही अच्छा एक टेस्ट आता है। दो तीन मिनट के लिए हम इसे पकने देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार और इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अब हमें इस मसाले को धीमी आंच पर पकने देना है जब तक ये अच्छे से भून ना जाए। तो आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से भुन चुका है, तेल भी साइड से आ चुका है। हमारा मसाला जो है वो बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। इस मसाले को हम गोश्त में डाल देंगे। तो गोश्त को हमने स्टार्टिंग में सिर्फ प्याज के साथ भून लिया था। अब इसमें हम मसाला ऐड कर देंगे और एक से दो मिनट के लिए इस मसाले के साथ गोश्त को भून लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो यहाँ पर एक कप मैंने पानी ऐड कर दिया है ताकि गोश्त अच्छे से गल जाए और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढक्कन लगाकर तीन से चार सीटी लेकर हम गोश्त को गला लेंगे। तो नब्बे परसेंट गोश्त गल जाना चाहिए। अब हमने इस गोश्त को पतीले में निकाल दिया है और gravy करने के लिए हमने यहाँ पर चार कप पानी डाल दिया है। तो आपको जितनी क्वांटिटी की gravy चाहिए आप उस हिसाब से अपना पानी एडजस्ट कर लें। और इसे हम हाई फ्लेम पर बॉयल आने देंगे और फिर हम मीडियम फ्लेम पर इसे पकने देंगे। अब gravy थिक करने के लिए हम लेंगे एक पतीली में थोड़ा सा तेल और थ्री फोर्थ कप हम गेहूं का आटा लेंगे और इसे हमें मीडियम फ्लेम पर सौटे कर लेना है। तो आटे को हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। थोड़ी सी तेल में हम इसे अच्छे से भून लेंगे जब तक इसमें हल्की सी एक खुशबू नहीं आ जाती है। और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक घोल बना लेना है। तो हमने यहाँ पर एक विस्क यूज़ किया है ताकि अच्छे से फिट जाए, अच्छे से मिक्स होते जाए। अब इसमें मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक घोल बना लिया है। और आप एक विस्क यूज़ करेंगे तो इसमें कुछ लम्स नहीं पड़ेंगे, ज़रा भी फुटियाँ नहीं पड़नी चाहिए, लम्स नहीं पड़ने चाहिए। अब इसे हम डाल देंगे nalli nihari की gravy में और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करते जाएंगे। तो सारा जो घोल है हमने इसमें डाल दिया है। इससे gravy जो है वो बहुत अच्छी थिक हो जाती है, उसका एक टेक्सचर आ जाता है। इसे हम हाई फ्लेम पर एक बार बॉईल कर लेंगे और फिर इसे धीमी आंच पर हमें पकने देना है। तो बस सारी चीज़ें हमने डाल दिया है, इसे धीमी आंच पर पकने देंगे। तो आप देख सकते हैं ऊपर अच्छी सी तरी आ चुकी है, तेल ऊपर सेपरेट हो चुका है। फ्रेश हरे धनिया से हम इसे गार्निश कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी जो nalli nihari की gravy है वो बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल इसका टेस्ट आता है।
आप देख सकते हैं मटन जो है वो बिल्कुल अच्छे से पक चुका है, बिल्कुल अच्छे से गल चुका है मटन। आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें। इसे हम तंदूरी रोटी के साथ खा सकते हैं, उससे बहुत ही टेस्टी लगता है ये। इसे हम सर्व करते टाइम पे नींबू और अदरक के जूलियंस के साथ सर्व करेंगे। बहुत ही ईजी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है। इसे आप घर पर ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करें आपको कैसी लगी। मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।